एको ओफ पीस में आप सभी का स्वागत है कोई भी देश अपनी धन संपदा या प्राकरितिक संपदा से विकास नहीं करता बलकि खुशाल बनता है अपनी मानव संपदा के मुल्यों से उनके आध्यात्मिक विकास और शांती की ही व्रिद्धी से देश आगे बढ़ता है विशो भर में हर दिन कुछ ना कुछ गतिविदियां होती रहती है परंतु कुछ गटनाएं ऐसी होती हैं जिनकी अनुगूंज लंबे समय तक बनी रहती है ऐसी ही पीस न्यूज में से देश विदेश के सेवा समाचारों में से जिन खबरों की गूंज सबसे अधिक रही उनका विशलेशन हम एको आफ पीस में करेंगे इस मास की सबसे महतवपून घटना है 20 जनवरी 2022 प्रातर 10 बच कर 30 मिनिट पर हमारे देश के प्रधान मंत्री माननिय नरेंद्र मोधी जी द्वारा ब्रह्मा कुमारी संस्थान के आबू रोड स्तित शांती बन के डामेंड हॉल में आजादी के अमरित मोहतसब से स्वर्निम भारत की और अभियान का वर्चुल सुवारम किया गया इस कारेक्रम में मोदी जी के साथ राजस्तान के राज्यपाल, माननीय शिरी कलराज मिश्र, लोगसभा स्पीकर शिरी ओम बिडला, राजस्तान के मुख्य मंतरी शिरी अशोक गहलाथ, गुजरात के मुख्य मंतरी शिरी भुपेंदर पतेल, केंदरी मंतरी जी किशन रेडी बुपेंदर यादव जी, अर्जुन राम मेगवाल जी, शिरी कैलाश चौधरी और ब्रह्मा कुमारीज संस्तान की मुख्य प्रशासी का दादी रतन मोहनी जी भी उपस्तित थे मोदी जी द्वारा प्रहमा कुमारीज के साथ अभ्यानों को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया गया इस अवसर पर उन्होंने कहा कि त्याग और कर्तव्य भाव से करोडो देशवासी आज स्वर्णिम भारत की नीव रख रहे हैं माननी प्रधान मंत्री ने कहा कि इस अभिहान में स्वर्णिम भारत के लिए भावना भी है और साधना भी एक नया सवेरा होने वाला है प्रधान मंत्री ने ब्रह्मा कुमारी बहनों से आवहन किया कि हमारा दायत्व है कि दुनिया भारत को सही रूप में जाने ऐसी संस्ताएं जिनकी एक अंतरास्ट्रिय उपस्तिती है विद दूसरे देशों के लोगों तक भारत की सही बात को पहुँचाएं भारत के बारे में जो अफवाईं फैलाई जा रही हैं उनकी सच्चाई वहां के लोगों को बताएं जागरूख करें ये हम सब का करतव्य है ब्रह्मा कुमारी विश्व के हर देश से अपनी हर एक ब्रांच से पांसो लोगों को भारत दर्शन के लिए लाएं जो यहां आकर भारत की अच्छाईयों को समझेंगे और विश्व में लेकर जाएंगे सब को ये गौरव होता है कि भारत वर्श से इस प्रकार की इक्षा इस प्रकार का संदेश दिया जा रहा है तो मैं इस महुष्व के उपलक्ष में सभी को ये प्रातना करती हूँ कि हम एक द्रेश संकल्प करें शोताओ अभिहान का अर्थ है किसी बहुत बड़े उदेश्य को प्राप्त करने या सिद्ध करने के लिए निकल पढ़ने की प्रिया अत्वा कारियों की एक ऐसी श्रंखला जो किसी सिद्धान्त को आगे बढ़ाए सरल भाषा में कहें तो ये किसी कारे सिद्धी के लिए योजनबत तरीके से किये जाने वाला एक सतत पर्यास होता है प्रगति और विकास का आनन्द उचव है आजादी का अम्रित महाँचव है ये महाँचव है नए भारत के निर्मान का बलिदानों के समान का महिलाओं के उथान का अब सर्व के खलियन का जन जन का उचव है माननीय प्रधान मंत्री ने इस अविहान के अफसर पर जो पाते कहीं बेसाधारण नहीं थी उसमें जो तत्व था महत्व था वो सरल होकर भी अत्यंत गूर था आए उसी का विश्लेशन करते हैं कुछ थल ऐसे होते हैं जिन में अपनी एक अलग चेत्रा होती है उर्जा का अपना ही एक अलग प्रभाह होता है ये उर्जा उन महान व्यक्तित्वों की होती हैं जिनकी तपस्या से वन परवत पहाड भी जागरत हो उड़ते हैं मानविय प्रणाओ का केंद्र बन जाते हैं माउंट आबू की आभा भी दादा लेखराच और उन्जेसे अनेकों सिद्व व्यक्तित्वों की बज़र निरंतर बढ़ती रही हैं आज इस पवित्र स्थान से ब्रह्मा कुमारी संस्ता के द्वारा अजादी के अम्रत महोत्सव से स्वानिम भारत की और एक बहुत बड़े अभ्यान का प्रारम हो रहा है इस कारकम में स्वानिम भारत के लिए भावना भी है साधना भी है इसमें देश के लिए प्रेणा भी है और ब्रह्मा कुमारीयों के प्रयास भी है सेवा और त्याक का यही अनुभाव आज अम्रत महोसों में नए भारत के लिए उमड रहा है अपने संबोधन के आरम में ही उन्होंने कहा कि कुछ स्थान ऐसे होते हैं जिनमें अपनी ही चेतना होती है उर्जा होती है जिनसे वन और परवत भी जागरित हो जाते हैं ऐसा ही एक स्थल है माउंट आपू मानविय प्रेड़नाओं का केंद्र मोधी जी के अनुसार भावना और साधना का नमीन कारिक्रम है आजादी के अमरित महुतसव से स्वर्निम भारत ही और अभ्यान इस समय हमारे साथ हैं इंडिन इंस्टूट आफ मास कम्मिनिकेशन के महानी देशक प्रोफेसर संजेद वेदी आए सुनते हैं उनके विचार ओम शान्ति माउन टाबू में आजादी के अमरित महुतसो पर आदरणिये प्रधामंतरी श्रिमा नरेंद्र मोदी जी ने देश वाश्कियों का जो अभान किया है वानिश्चित रूप से हम सब के लिए प्रणा का कारण है प्रजापिता ब्रह्मो कुमारी इश्वरी विश्विद्याले के आयोजन में मानने प्रधामंतरी ने आजादी के मुरित महुतसो को एक सार्थक संकल्प का वर्स बनाने पे जोड दिया है उन्होंने जिस तरह कल बाते कहीं उससे हम सब का मन उर्जा से भर गया है प्रजापिता विश्विद्याले के साथ अलग अलग छेत्रों में पहल हो रही है विविद्ञेत्रों में मिलकर कि हमको काम करना है और सारे समाज को साथ लेते हुए आजादी के अमरित महुतसों को सार्थक बनाना है सफल बनाना है माने प्धामंत्री जीन यह वी यह पिक्षा किये कि हम सब मिलकर लोगों को नयाय दिलाने के लिए सामाजिक नयाय दिलाने के लिए जो हासिये की लोग हैं उनका हाथ पकड़कर मुख के दारा में लेकर के आएं और पूरी दुनिया में भारत की छवी को भारत की जो एक परंपरा है उसको स्थापित करे उन्होंने हम सबसे उमीद जता ही है कि विदेशों के अंदर भारत की छवी को जो मलिन करने के प्रयास चलने भारत की छवी को जो धुमिल करने के काम चल रहे हैं उन प्रयासों को हमको रोकना पड़ेगा और उसके लिए हमकों सकारात्मक प्रयासों को बढ़ाने की जरूरत है और इसनाते परजा पिताई शुरी विश्विद्याले को उन्होंने बहुत महत्पूर जिम्मेदारियां सोपी है मैंने पिताउमती जी ने अपील किये कि हर देश में जहां जहां पर भी विश्विद्याले का काम है वहाँ पर पाँच पांच सो लोगों को दिक्षित किया जाए और उन्हें लाकर के भारत को दिखाया जाए भारत की परंपराओं को भारत की गोरोसाली जो संस्कृती है उससे उनका परिशे कराया जाए इससे सारी दुनिया के अंदर भारत की प्रतिसुंदर भाव बनेगा हमारे साथ जुड रहे हैं स्टारेक्स उनिवर्सटी गुरुग्राम के खुलपती दॉक्तर एम गोईल आए सुनते हैं वे इस बारे में क्या कहते हैं वे इस बारे में क्या कहते हैं whatever you need that I'll give you whatever you have that I'll take care of and that is the gentleman promise to be given to everybody and for tourism we have to accept it for spiritual tourism which is necessary in sufficient for Atam Nirvarabhala I placed on record the appreciation of Brahm Kumari mission duly recognized by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi Ji Modi Ji ने कहा आज देश किसानों को समर्द और आत्म निर्भर बनाने के लिए और अर्गेनिक फार्मिंग और नेच्रल फार्मिंग प्राकृतिक खेती की दिशा में प्रयास कर रहा हूं खान पान आहार के सुद्ध किताब को लेकर हमारी ब्रह्मा कुमारी बहने समाज को लगातार जागूर्द करती रही लेकिन गुनवत्ता पुर्ण आहार के लिए गुनवत्ता पुर्ण उत्पादन भी जरूरी है इसलिए प्रह्मा कुमारी नेक्रल फार्मिंग को प्रमोट करने के लिए प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए एक बहुत बड़ी प्रिर्णा बन सकती है इंडियन एग्रिकर्चर रिसर्च इंसिटूट पूसा डेली के डॉक्टर एके सिंग इस समय हमारे साथ हैं डॉक्टर एके सिंग आप प्रिंसिपल साइंटेस्ट हैं पूसा में आप हमारे श्रोताओं को बताईए कि 21 सदी में ये प्राकृतिक जो खेती है इसकी आवशक्ता क्यों पढ़ रही है जैसे जैसे हमारी जनसंग्या बढ़ी और हमारे उसमें हम अपनी जरुरत के लिए पैदा करते थे हम बजार के लिए पैदा नहीं करते थे लेकिन बाजारी करन आया, हमें जरुरत पड़ी कि हम बहुत सार उत्पादन करें, उसके लिए हम अग्रिकल्चर मसीनरी, जो फार्मसेयंत्र हैं, मसीनरी हैं, केमिकल फटलाइजर, रासायनिक उर्वरट, रासायनिक पैसिसाइड, जीनोनासी, कवकनासी, हार्मोन, इन सब का प्रियोग करने लगे, और उसमें क्या हुआ कि हम एक से जादे फसलें लेते गए, और हमारी पैदावार बढ़ती गई, दिखाने के लिए कि हमारे किसानों, हमारी जनसंगय का पेट भरता रहेगा, फूट की कोई कमी नहीं होगी, लेकिन इस चक्र में, हमने वो सारी कि पंजाब और हर्याना और विस्टरन यूपी में क्या हो रहा इसकी तारीक में, क्यों हम सुच रहे हैं कि निशनल फार्मिंग पे जानी सही है, जो निशनल फार्मिंग प्राक्रितिक खेती, कि जो सदियों से चली आ रहे हैं, हम उसको लगाएं, उस उस बिदा से तो क्या ये दोनों अपने आप में एक बड़ी चुनाती नहीं है, प्राक्रितिक खेती के मादें? उसको बर्बाद करने के लिए तो अगर कोई ये सोचे कि एक साल में, दो साल में कुछ जादू हो जाएगा, तो होने से नहीं हो, हो नहीं सकता, बट ये जरूर है कि अगर आपको कम पैदावार मिलेगी, तब भी वो पैदावार साएद बहूत कुछ आपके हेल्थ के प्राक्रितिक खेती के बारे में हमने बहुत से जानकारी प्राप्त की है ब्रह्मा कुमारिज इश्वर्य विश्व विद्याले किस प्रकार से शाश्वत योगिक खेती कर रहा है इसके बारे में NDRI करनाल के सीनियर साइंटेस्ट डॉक्टर अवतार सेंट हमें बतला रहे हैं हम सब जानते हैं कि वरतमान समय हम जो केती कर रहे हैं रसाइनी केती इसमें पेस्टिसाइट्स का प्रियोग बहुत अधिक होने के कारण हमारे खाद्यपदार्थ सब दूशित हो गए हैं जहरीले हो गए हैं प्रह्मा कुमारिस की सिस्टर और्गनाइजेशन राजयोग एजूकेशन और रिसर्च पांडेशन ने एक बड़ा ही इन्नोविटिव एक्सपेरिमेंट किया है जिसमें और्गनिक खेती और राजयोग मेडिटेशन को पंबाइन करने की कोशिश की है इसको शाश्वत योगी खेती का नाम दिया गया है इसमें क्या किया गया है कि जो बीज है उनको संसकारित करते हैं के उसके उपर वाइब्रेशन्स देते हैं और खेत के उपर भी जब फशल आती तो उसमें वाइब्रेशन्स देती हैं कुछ राजयोगी बैठ नाम तो इसके जो प्रियोग में विज्यानिक भी शामिल हुए है जो डाक्टर पांडे हैं उन्होंने जी बी पंत उनिवेस्टी आफ एगरी कल्चर एड टेकनोलोजी से और सरदार कृशिन अगर दांतिवाडा उनिवेस्टी से भी विज्यानिक शामिल होके उन्होंने प्रियोग करके देखा है कि ग्राउंड नट जो मुंपली है और जो ग प्रियोग निवेस्टी प्रियोग करेंगे तो उमीद है कि हमें स्कारात्मक शामिन बाइड़ा थे और क्वालिटी परामीटर इंप्रूव कर गए राज्योग मेडिटेशन को जब हम और गैनिक एगरिकल्चर से सप्लिमेंट कर देते हैं दोनों को मिला देते हैं तो प्रधानमंत्री जी का कहना था कि जन जन को कर्तव्य के लिए जागरित करके ब्रह्मा कुमारिज बहुत बड़ा बदलाव ला सकती है सबी संस्थाएं इस एक उदेश्य पर काम करें देश में नागरिकों में कर्तव्य भावना का विस्तार इन 75 वर्षों में कर्तव्यों को दूर रखने की वज़े से जो खाई प्यादा हुई है सिर्फ अधिकार की बात करने की वज़े से समाज में जो कमी आई थे उसकी भरपाई हम मिल करके आने वाले 25 वर्षों में कर्तव्य की साधना करके पूरी कर सकते ब्रह्मा कुमारी जैसे संस्ताएं आने वाले 25 वर्ष के लिए एक मंत्र बना कर भारत के जन जन को कर्तव के लिए जांगूत करके बहुत बड़ा बड़ला व्लासर और ब्रह्मा कुमारी जैसे जिस तरह तसकों से कर्तव के प्रत पर चल रही है आप लोग यह काम भ़हत आसानी से कर सकते हैं आप लोग कर्तव में रचे पचे कर्तव में रचे बसे कर्तव का पालन करने वाले लोग इसलिए जिस भावना के साथ आप अपनी संस्था में काम करते हैं उस कर्तव में भावना का विस्तार समाज में हो देश में हो देश के लोगों में हो यह आज हादी के इस अमरित पहुच्छों पर आपका देश को सबसे उत्तम उफार होगा इस समय हमारे साथ हैं फरिदाबाद हर्याना के पुलिस कमिशनर शिरी विकास अरोडा आए उनसे पूछते हैं कि कर्तव्यों के प्रती जागरुकता लाने के लिए क्या परियास किये जा सकते हैं 17 साल पहले जब देश गुलाम था तो कितने फ्रीडम फाइटर्स ने कितनी स्टरगल की और देश को ही वो अपना पूरा जो भी काम करते थे देश को समर्पित हो करते थे उस समय आज भी अगर हम फ्रीडम फाइटर्स के बारे में याद करते हैं तो हमारे एक एक रूंटा ख़ड़ा हो जाता है कि किस तरह उन्होंने सेक्टिफाइज दे के हमें इस देश से अंग्रेजियों से हमें आजाद कराया और आज हम आजादी के महार में रह रह रहे हैं एक छ तो इस तरह कि आजादी हमें केवल हमारे शहीदों जो शहीद हुए आजादी के लिए जिन्होंने अपने जीवन प्राण मच्छावर के उनकी वज़े से हमें मिली है तो सबसे पहले तो मैं उनकी शहीदों करता हूँ जिनकी वज़े से हम आज चैन की सांस ले पा रहे हैं लेकिन साथ ही मुझे बड़ी प्रसंता है कि ब्रह्मकुमारी इस आजादी के अमरित मौस्व में बढ़ चरण के इस्सा ले रही हैं लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि असली आजादी अंग्रेजों से को हम आजाद हो गए लेकिन असली आजादी है जबकि हमारी आत्मा विक कि अजाद होगी वही प्रतेक विकती की अजादी होगी चयब सबकी आत्मा है उनके विकारों से आजाद हो जाएगी और एक सत्यूप का निर्मान होगा और मुझे बड़ी प्रसंता है कि इस काम में जो असली freedom fighters हैं जो आत्मा को आजाद करा रहे हैं वो हमारी ब्रमकुमारी बेहने हैं और जिनको जो हरे एक विक्ति को जो भी इनके सेंटर में जाता है इनके contact में आता है तो जरूर विकारों स इसमें बहुत बढ़ चरके भाग दे रही हैं ब्रह्मा कमारी इसका लक्षे ही स्वर्निम भारत की स्थापना है जिसे प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अपने 27 मिनिट के संबोधन में उजागर करते हुए सरहना के साथ अनुमोदित किया उन्होंने स्वर्निम भारत के लक्षे को सामाजिक, आर्थिक, तकनीकी, सैक्षिक ही नहीं बलकि आध्यात्मिक्ता के साथ जोड़कर नई संकल्प न प्रस्तुत की अन्होंने एक अच्छी बात कही ब्रंकवारी संत्ता के बारे में सेवा, सद्भावना की बात कही प्याक की बात कही संकल्प ससिद्धी की बात कही जो हमारे प्रहन मंतृ मिर्द भाई मोधि का फ्रिजन है जो मैंने देखा है 2015 में Inited Nation Headquarter में जब वो बोल रहे थे Sustainable Development गोल के लिए तब भी आज भी और कई मोगों पे हमने ब्रान्वंत्री को दिखा है जाना है और समझा है और जानने की कोशिश की है एक बास्तम में वो रास्त शंत हैं हमारे पदान्वंत्री दज्वाई मोदी और खास करके ब्रह्मक्वारी संस्था के बारे में जो हुनों ने कहा जो तारीफ की तो अपने आप में एक एतिहासिक भाशन है वर्ष भर चलने वाले इस अभियान से करोडों की संख्या में लोग ब्रह्मकुमारीस के संपर्क में आएंगे और लाखों लोग संस्थान से लाभानवित भी होकर रास्त धारा में अपना योगदान भी देंगे 12 महिनों तक चलने वाले इस परियोजना के अंतरगत भारत सहित 135 देशों में प्रह्मकुमारीस के 4000 से अधिक सेवा केंद्रों और 20 सेवा प्रभगुद्वारा 30 से अधिक विविद अभियान आयुजित किये जाएंगे जिसमें लगभग 15,000 कारेक्रमों के माध्यम से 10 करोड लोगों तक पहुँचने का लक्ष है इस महोचसव के तहट समाज के हर वर्ग की सेवाओं के लिए विभिन विश्यों पर अभियान, संगूष्ठिया, महा सम्मेलन, प्रतियोगिताएं आधि आयुजित किये जाएंगे राजियोगिनी दादी रतन महीनी जी के कुशन नित्रत्व में ब्रह्मा कुमारीज के साकार संस्थापक, पिता श्री ब्रह्म हबाबा का स्वरनेम भारत के नवनेर्मान की जो संकल्पना थी, उसको साकार रूप देनी के लिए या महोचसव आधार बनेगा आज का ये कारिकरम आपको कैसा लगा? आप अपने विचार और सुझाव हमें भेश सकते हैं, हमारा एमेल है peacenews at the rate godlywoodstudio.org आज बस इतना ही, अगले माज तीसरे रविवार आपसे फिर मुलाकात होगी, तब दक के लिए हमें दे अनुमती, नमश्कार बतन से की महबत जो उसे हम याद करते हैं